हेलो एवरीवन, कैसे सारे? तो welcome to Jay Academy, स्वागत है आप सभी का। जैसा कि आपको पता है कि इस चैनल पे आपको Bsc Nursing और उससे रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन है वो दी जाती है, चाहे आपके यूजी की हो, चाहे आपके पीजी की हो, या फिर कोई गवर्नमेंट या स्टेट की जो वैकेंसीज निकल रही हो उनके बारे में बात करें तो उन सबसे रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन है वो निकल के आती है। अभी हाल फिलहाल में राजस्थान में कल की एक न्यूज़ है, आपके पास में स्वास्थ्य विभाग से 3736 पदों पे ANM की भर्ती निकल के आ रही है। क्या भर्ती के अंदर प्रक्रिया है, क्या चीजें हैं, क्या योग्यता है, कौन उसके लिए अप्लाई कर सकता है, क्या एग्जाम होगा या सीधी भर्ती होगी, सारी जानकारी यहाँ पे दी जाएगी। क्या क्या चीजें हैं, पहली बात तो आपको यहाँ पे दिख रही है 10वीं पास है, महिलाओं के लिए है। ANM यानी कि महिला स्वास्थ्य कर्मचारी जो है उनके लिए भर्ती निकली है। वेतनमान क्या है, सारी चीजें यहाँ पे मैं आपके साथ में डिस्कस करूंगा। तो गुड न्यूज है राजस्थान स्टेट्स के लिए कि यहाँ पे 3736 पदों के लिए जो है वो भर्ती निकल के आई है अपने। अब इस भर्ती के अंदर क्या क्या चीजें हैं, एग्जाम जो है यहाँ पे नहीं होगा, यानी कि आपकी सीधी की सीधी भर्ती है इसके अंदर। सेकंड चीज है एज क्या है यहाँ पे, तो 18 साल से लेकर 40 साल तक की उम्र की जो भी महिलाएं हैं वो इस भर्ती के अंदर एलिजिबल हैं, यानी कि इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकती हैं। अब कब से ये जुड़ा जाएगा, तो जिनके अगर देखा जाए 1 जनवरी 2024 तक ये मान्य होगा, यानी कि 2024 तक की जो है क्राइटेरिया के हिसाब से वो 18 से 40 के बीच में होने चाहिए। सैलरी की बात करूं तो ये होगी करीब करीब आपकी 18 मैट्रिक ग्रेड की, यानी कि 32,300 से लेके आपकी 85,500 तक की जो सैलरी है वो इसके अंदर रहेगी। अब योग्यता में बात करूं तो 10वीं पास और साथ ही साथ ANM courses जो है वो किया हुआ होना चाहिए उस पर्टिकुलर महिला का जो इसके लिए आवेदन कर रही है। अब कुछ स्पेशल चीजें इसके लिए है कि सिलेक्शन का प्रोसेस कैसे होगा, क्या कोई एग्जाम है नहीं, सीधी भर्ती है तो किन लोगों को चुना जाएगा, किस आधार पर चुना जाएगा, क्या चीजें हैं उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले संविदा कर्मी जो है, जो किसी ठेके पे लगे हुए थे, यानी किसी एक पर्टिकुलर एक एक्ट के तहत जो काम कर रहे थे, जिनको 2 साल 3 साल या उससे ज्यादा का समय हो चुका है काम करते हुए, उनको बोनस अंक दिया जाएगा। बोनस अंक का क्राइटेरिया क्या रहेगा उसके बारे में डिटेल से सारी बातें हम करेंगे। तो जो कोविड यानी कोरोना के कार्यकाल में जो लोगों ने अपनी संविधाएं दी हैं, यानी कि अपनी सुविधाएं से पहले और दौरान, यानी कोविड से पहले और कोविड के दौरान जो लोगों ने कार्य किया है उनको संविदा कर्मियों को यहाँ पे बोनस दिया जाएगा। बोनस कैसे क्या दिया जाएगा, तो बोनस में 70% हिस्सा जो है वो आपकी शैक्षणिक योग्यता पे, यानी कि जो भी संविदा कर्मी थे या फिर जो महिलाएं ANM के लिए अभी आवेदन करेगी उनकी क्या क्वालिफिकेशन है उसको 70% क्राइटेरिया दिया जाएगा, और उन्होंने अपने संविदा के रहते हुए कितना कार्यकाल उस कार्य को दिया है उसके बेसिस पे 30% योगदान उसका रहेगा, यानी 30%। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रोसेस होगा इसके बाद में आपका, और फिर आपकी मेरिट लिस्ट निकलेगी एंड then फिर आपको ज्वाइनिंग लेटर जो है वो दिया जाएगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज के बोनस अंक किस आधार पे किसको कितने दिए जाएंगे, कैसे पता चलेगा हम लोगों को, तो उसके बारे में थोड़ा सा डिटेल से देख लेते हैं। बोनस अंक कैसे मिलेंगे, सबसे पहले जिन संविदा कर्मियों का 2 साल का कार्यकाल है, यानी कि 2 साल से कम का अभी 2 साल हुए नहीं है, उनको दिए जाएंगे 15 अंक। और जिनका 2 से 3 साल, यानी जिनको कार्य करते हुए 2 साल से ज्यादा लेकिन 3 साल से कम हो रखा है, उनको दिए जाएंगे 20 मार्क्स, जबकि जिनका 3 साल से ज्यादा हो रखा है उनको दिए जाएंगे 30 मार्क्स। अब अगर इनमें जिनकी क्वालिफिकेशन यानी कि शैक्षणिक योग्यता अगर ज्यादा है तो उस बेसिस पे उसको नंबर पहले दिया जाएगा, यानी उसका मेरिट लिस्ट में जो नाम होगा वो पहले आएगा।
अब सिलेक्शन कैसे करना है आपको, क्या कर सकते हैं आप, तो ऑफिशियल वेबसाइट जो है S I H F W Rajasthan dot com पे आपको जाना है। वहां पे आपको फॉर्म ओपन होगा, आप उसके लिए अप्लाई कीजिए। अब अप्लाई होने के बाद में जो भी जानकारी आपसे मांगी जाती है, जो डॉक्यूमेंट्स आपसे, जो फोटो सिग्नेचर वगैरह मांगे जाते हैं, वो आपको वहां पे अपडेट करने हैं। जो जानकारी है वो आपको भरनी है। उसके बाद में आप अपनी कैटेगरी के हिसाब से जो भी आपसे शुल्क मांगा जाता है वो शुल्क आपको पे करना है, वहां पे ऑनलाइन ही पे करना है। उसके बाद में आपको अपने फॉर्म को सबमिट कर देना है और सबमिट करने के बाद में उस फॉर्म का जो प्रिंट आउट है वो आप आपको अपने पास में रख लेना है, ताकि भविष्य में जब आपको ज्वाइनिंग लेटर या इसके लिए बुलाया जाएगा, शॉर्ट मेरिट लिस्ट के लिए शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा, तो आपके पास में एक प्रमाण होगा जिसको आप देख के बता सकते हैं कि हाँ मैंने इसके लिए अप्लाई किया था। तो ये पूरा प्रोसेस रहेगा सिलेक्शन का। और जैसे कि मैंने बताया, इसके बाद में आप जब डॉक्यूमेंट सबमिट कर दोगे तो डॉक्यूमेंट के बाद में आपने की जो भी शैक्षणिक योग्यता है और जो इतना भी आपका कार्यकाल का अनुभव है वो सब यहाँ पे मांगा जाएगा। उस सबको देखते हुए एक लिस्ट जारी की जाएगी, जिस लिस्ट के अंदर 3736 यानी 3736 से ज्यादा लोगों को बुलाया जाएगा। अब वहां पे इनमें से शॉर्टलिस्ट करके जिन लोगों को ज्वाइनिंग लेटर है उनको ज्वाइनिंग लेटर दिया जाएगा और करीब करीब 3736 लोगों को ज्वाइनिंग लेटर देकर इस जॉब के अंदर डाला जाएगा। यानी कि ANM की जो भर्ती है उसके अंदर जो महिलाएं इच्छुक है वो महिलाएं आवेदन कर सकती है, जिसमें 3736 पोस्टों पे आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। तो आप जल्दी से जाइए और ANM के इन पदों पे भर्ती का लाभ उठाइए, फॉर्म भरिए, अपने कैटेगरी के हिसाब से फीस डिपॉजिट करिए ताकि आप इस चीज़ों से चूके नहीं। एंड सेकंड चीज़, अगर ऐसी कोई भर्ती है, अगर आप इस ANM के लिए नहीं कर रहे हैं, Bsc nursing के लिए कर रहे हैं, तो यहाँ पे आपको जो पूरा कंप्लीट कोर्स करवाया जा रहा है, इवन एमसीक्यू क्वेश्चन के थ्रू आपके टेस्ट से रिलेटेड जो भी प्रैक्टिस है वो भी करवाई जा रही है। टेलीग्राम चैनल भी हमारा, वहां पे जाके आप जुड़ सकते हैं, जिससे आप फ्री पीडीएफ वगैरह देखकर अपनी चीज़ों को रिवीजन कर सकते हैं। Bsc nursing के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो aiims के लिए हो जो 12 जून को एग्जाम है, या 11 जून को आपका यूके उत्तराखंड Bsc nursing का एग्जाम है, उन सभी के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो जल्दी से जल्दी ज्वाइन हो जाइए टेलीग्राम चैनल पे, यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी ही न्यू अपडेट्स आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।